हेलो दोस्तों, अभी टाइम हो रहा है दो बज के छप्पन मिनट और बैंक nifty ने बहुत अच्छा सेटअप बनाया था। यहाँ से हमने भी आज अपने रूल को ब्रेक करा था और यहाँ से हमने पुट साइड के लिए TRADE PLAN करा था और इसमें से हम एग्जिट हुए, 35 पे बाई किया और 70 पे एग्जिट हुए क्योंकि हमारा डबल का टारगेट था। इसने टारगेट दिया, हम एग्जिट हो गए। मार्केट की क्लोजिंग एटलीस्ट यहाँ पे आनी चाहिए 46,000 के अराउंड, इससे भी नीचे आती है, बहुत अच्छी बात है। एक सेटअप बना था तो हमने TRADE PLAN कर लिया था यहाँ से। बाकी मैंने आपके साथ में शेयर किया था, यहाँ से हाई चांसेस हैं कि मार्केट डाउन साइड को फॉल हो सकती है। इसने क्या करा, ट्रैप करा और अप साइड के लिए सिंगल मूव दे दिया। चलो यहाँ पे आई, शायद आपका जो प्रीमियम मेरे ख्याल में आपने 45,800 की पुट भी बाई करी होगी तो 80 के आसपास बाई करी होगी, इसने 100 प्लस तक का टारगेट दिया, पर आपका Profit नीचे से हुआ था, बॉटम से बाइंग थी हमारी। ये लेवल था, ये कल के वीडियो में शेयर किया था कि 45,100 स्ट्रॉन्ग लेवल है, यहां से मार्केट में अपसाइड का मूव आ सकता है और 45,500 पे बुक करा था इस ट्रेड को हमने, राइट। BUDGET है, हमारे ट्रेड हो चुके हैं, काफी सारे स्टॉक शेयर करे थे आपके साथ में, आईटीसी, एयू बैंक, एचडीएफसी, ये सब स्टॉक आपके साथ में शेयर करे गए थे। अब वो देख लो कहां पे ट्रेड कर रहे हैं और क्या हाल है उनका, कहां तक अपसाइड में मूव दिया उन्होंने। क्लियर कट था। बजाज फाइनेंस 6800 पे बाइंग थी आपकी। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि किसी ने बाई करा नहीं करा, it's totally up to you. बाकी ये है कि सेटअप बने थे तो मैंने आपके साथ में शेयर किया था। रही nifty की बात, तो nifty में आपके साथ में शेयर किया ही था। बॉटम में मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि मार्केट एटलीस्ट इस लेवल को टच करे, पर यहीं से रिवर्सल दिया इसने। ये एक लेवल था 21,474, यहां से वन साइडेड रैली दे दी इसने अपसाइड के लिए। जिसने भी ट्रेड किया होगा अच्छी बात है, मैं नहीं बोल रहा हूं कि आपने पूरी रैली 200 पॉइंट कैप्चर करे होंगे, जितना भी करा हुआ है इट्स मोर देन एनफ, बहुत है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो जी, मार्केट हो गई है क्लोज। अब देख लेते हैं कल के लिए मार्केट कैसी रहेगी और साथ में कुछ स्टॉक जिनमें कल बहुत अच्छा पैसा बन सकता है। वीडियो को पूरा देखना तभी समझ आएगा। एक्सपेक्टेड था कि मार्केट यहीं पे क्लोज करेगी और सेटलमेंट के बाद में क्लोज आया है 45,977 के आसपास, यानी कि 46,000 के बिलो। मार्केट अभी सिर्फ क्लोज हुई है, कल ओपन होगी, BUDGET है। मेरा व्यू मंथली वही है जो पहले था, आपके साथ में डाटा डेली शेयर करता हूं मैं। हो सकता है कि कल BUDGET है, MARKET में मूव बन जाए, अपसाइड के लिए चला जाए, 21,850, 900, 975 तक चली जाए nifty, कोई बड़ी बात नहीं है। बट MARKET में मंथली बेसिस पे ये मेरा व्यू है, मैं गलत हो सकता हूं, कोई बड़ी बात नहीं है। मेरा मंथली बेसिस पे व्यू नेगेटिव है, MARKET में पेन है। अभी MARKET में ये जो सेलर्स हैं, जितने भी ये सेलर हैं ना, ये अपना लॉस नहीं करेंगे। जितने शॉर्ट करके बैठे हुए हैं, 49,000 करोड़ की सेलिंग आई है पिछले कल थर्टीएथ को, तो इनको हमारे से ज्यादा पता है जितने एफ आईज हैं। MARKET में कुछ बड़ा होने वाला है अभी, BUDGET तो है ही है, पर जैसे आज फेड की मीटिंग भी है, हो सकता है उसका भी IMPACT आए, रिजल्ट भी है, मिला जुला रिजल्ट रहे, ये अपने लॉस थोड़ी करेंगे। 49,000 करोड़ की सेलिंग, यहाँ पे 22,000 करोड़ की सेलिंग, फ्यूचर में भी सेलिंग है यहाँ पे, तो ये अपने लॉस थोड़ी करेंगे। आप ये देखो ना, ये लॉस नहीं करेंगे। अभी MARKET में पेन बाकी है, यहाँ पे 29,000 करोड़ की सेलिंग, तो ये सेलिंग ऑब्जर्व होगी। बाइंग आती है कितनी आती है, 6,000 करोड़ की। सेलिंग कितनी आती है, 30 करोड़, 30,000 करोड़, 40,000 करोड़। तो ये अपने शॉर्ट कवर करेंगे। पोजीशंस हैवी हैं BUDGET के चक्कर में, अपसाइड का मूव दे दे ट्रैप करने के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। बट अगर हम इंस्टीट्यूशन के हिसाब से चलेंगे तो पेन अभी बाकी है MARKET में, ये डाटा बोल रहा है, ये आपके सामने है और ये काम करता है। तो कल के लिए तो मैंने आपके साथ में टेलीग्राम पे शेयर कर ही दिया था कि कैसे प्लान कर सकते हो आप। आपको हेज प्लान करना चाहिए। अगर आप ट्रेड करना चाह रहे हो, BUDGET वाले दिन आपसे नहीं कंट्रोल हो रहा कि आपको बीटीएसटी लेके ही जाना है, तो आपके लिए सिंपल था कि आप हेज पोजीशन बनाओ मंथली बेसिस पे पुट साइड के लिए और वीकली बेसिस पे आप अपसाइड के लिए प्लान कर सकते हो, ताकि आपका रिस्क मैनेज रहे। एक साइड को बड़ा मूव आए तो आपका पैसा बने, बट अगर आप नेक्स्ट बाई सेल करते हो तो वो जुआ हो गया, उसमें बड़े से बड़े तुर्रम खां, आपने देखा ही होगा कितने चैनल से आप न्यूज़ देखोगे, देखी होगी आपने, नेगेटिव है तो पॉजिटिव जाती है, पॉजिटिव है तो नेगेटिव जाती है। अगर वो इतने बड़े बड़े तुर्रम खां भी फेल हो रहे हैं तो आप लोग कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हो कि MARKET यहाँ से राइज ही कर जाएगी। वो बात अलग है कि हमने कहा था क्योंकि मेरे को सेटअप लग रहा था और मैं हमेशा सही हूं ये जरूरी नहीं है ना, तो इसीलिए पेशेंस के साथ में ट्रेड हेज करो पोजीशन को, तभी फायदा रहेगा। कल के लिए डिस्कस कर लेते हैं MARKET कैसी रह सकती है। सिंपल है, अगर MARKET अपसाइड में 46,000 इस लेवल के जो हमारा है 46,186 और इसका अपसाइड में मान लो आप 46,200 के अबव अगर MARKET जाती है तो फिर 250 पे नहीं रुकेगी, 46,460 के आसपास फर्स्ट लेवल आएगा और इसको ब्रेक करेगा तो 46,500 और अपसाइड में 46,738 ये पॉसिबल है अगर अपसाइड का मूव चलता है। आप अपने Profit को बुक करेंगे रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से या स्टॉप लॉस जाता है। मैं किसी को नहीं बताऊंगा कि आप बुक करो या बाई करो या सेल करो। मैं टेलीग्राम पे जितना हो सकता है पॉसिबल उतना आपके साथ में शेयर करता हूं, राइट। आज भी किया था, हमेशा करता हूं, और स्टॉक्स भी आपको कल दिए थे और आज आपसे मैंने कमिट किया था कि मैं कल के वीडियो में आपको स्टॉक्स भी बताऊंगा जिनमें मोमेंटम बन सकता है। डाउन साइड के लिए तो जहां से हमने आज बाई करा था बॉटम से, यहां से यही एक सपोर्ट है 45,100 के अराउंड, और इसके नीचे वीक है। अगर 45,000 को ब्रेक करेगी, 45,000 को ब्रेक करेगी तो फिर सेल साइड के लिए 44,780 तक के टारगेट खुल जाएंगे। ये ध्यान रखना। अभी 46,000 पे चल रही है, कोई बड़ी बात नहीं है। BUDGET है 1000-2000 पॉइंट की रैली, कोई बड़ी बात नहीं है। वन साइडेड बैठना नहीं है ट्रेड में। मैंने आपके साथ में BUDGET के लिए स्ट्रेटजी शेयर कर रखी है यूट्यूब पे, आपको देखनी चाहिए कि कैसे प्लान कर सकते हो ट्रेड। कल देख लेते हैं nifty जिसकी एक्सपायरी है और आपका इसमें बहुत अच्छा इंटरेस्ट है कि आप इसमें प्लान करोगे। ये हमारा सपोर्ट लेवल था, इसके ऊपर है तो पॉजिटिव है, जितना आपने लिया होगा बहुत अच्छी बात है, आपके सामने ही है। मेरे साथ बहुत सारे लोगों ने स्क्रीनशॉट शेयर करे, बट उसकी ज़रूरत नहीं है मेरे को कि आप स्क्रीनशॉट शेयर करो। आप करते हो ट्रेड, आपका Profit लॉस सिर्फ आपका है, लर्निंग आपके काम आ रही है, it's more than enough for me. Profit loss ये आपकी साइकोलॉजी के ऊपर होता है, ठीक है। तो इसमें तो मेरे बोलने से कि मेरे बोलने से हो गया ऐसा कुछ नहीं है, और डिपेंडेंट बनाना हमारा फोकस है भी नहीं, आपको इंडिपेंडेंट होना है। इतना तो मैं आपको सिखाता ही हूं और इतना सपोर्ट करता ही हूं आपको ड्यूरिंग द MARKET. अब देख लेते हैं कल के लिए सेटलमेंट के बाद में क्लोज आया है 21,708 के अराउंड, यानी कि 21,724 जो हमारा एक इंपॉर्टेंट लेवल था उसके नीचे डाउन साइड में। ये शेयर भी किया था कि MARKET अगर मोमेंटम बनाएगी तो 21,724 तक जा सकती है। वीडियो चेक कर लेना, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होता है। परसों आपके साथ में शेयर किया था तेजी नहीं मंदी है, डिटेल में डिस्कशन किया था। MARKET आपने देखा कल कहां घुसी, कल आपसे वीडियो शेयर किया था gap down then reverse, upside के लिए कहां तक MARKET आई, ये शेयर किया हुआ था लेवल। ट्रेड मैं नहीं करूंगा, ट्रेड आपको करना है, ट्रेड आपको करना है, मैं नहीं करूंगा। कल होगा सीधा सीधा कि अगर MARKET अपसाइड में गई तो इंपॉर्टेंट लेवल कहां पे है, कहां से MARKET फॉल कर सकती है या राइज कर सकती है। तो वो एक लेवल है, मैंने आपसे शेयर किया था पहले भी 21,856। अगर इसके नीचे टाइम स्पेंड करती है तो वीक है, फॉल हो सकती है। अगर इसके ऊपर स्ट्रांग हुई तब अपसाइड के लिए आपके साथ जो शेयर किया था 21,000 982 76 ये एरिया दिखा सकती है मार्केट अगर अपसाइड का मूव शुरू करा, अगर पॉजिटिव न्यूज हुई, मेरे बोलने पे नहीं, बट ये मार्केट का बिहेवियर रहेगा, बिल्कुल सडन मूव है ना। और डाउन साइड के लिए अगर मार्केट 21,724 के नीचे टाइम स्पेंड करती है तो डाउन साइड के लिए टारगेट खुले हैं, 548 भी आएगा, ये भी आएगा, सेलिंग बहुत अच्छी है, 21,400 तक भी जा सकती है। बट कल BUDGET है तो उस हिसाब से प्लान करना है। फर्स्ट हाफ में कैसे आप TRADE PLAN करोगे, कैसे एग्जीक्यूट कर सकते हो, कैसे स्टॉक्स BUDGET वाले दिन अच्छा परफॉर्म करते हैं, वो आपके साथ में BUDGET की स्ट्रेटजी के वीडियो में शेयर कर रखा है। शाम को मैं कोशिश करूंगा कि आज लाइव सेशन करूं जिसमें हम डिटेल डिस्कशन कर लें कि मार्केट में क्या-क्या और प्लान हो सकता है। स्टॉक्स की बात करी थी मैंने आपके साथ में, तो बलराम चीनी की मैं एक्सपेक्ट कर रहा था क्लोजिंग 393 के अबव, मार्केट में इसने क्लोजिंग दी है ऊपर 395 पे। बलराम चीनी में अभी भी पोटेंशियल है अपसाइड में, कल अच्छा खासा मूव दे सकता है। अगर इसके आसपास आए तो बहुत अच्छा होगा कि आप एग्जिट करें ट्रेड से अगर मोमेंटम देता है। एक स्टॉक और है मेरे रेडार पे जिसको अभी नहीं, जिसको आपको नजर में रखना है। अगर इसमें आपको सेटअप मिलता है, मार्केट आपको अपसाइड में अराउंड मिलती है 3000 के आसपास, 3000 का ये लेवल है, मैं बात कर रहा हूं इंडिगो की। अगर ये 3000 के आसपास आता है तो ये सेलिंग प्रेशर इसमें अभी है, सेलिंग आ रखी है टॉप से और ये वीक हो सकता है। 3000 के आसपास एक सेटअप बन सकता है सेल साइड के लिए, और अगर इसके ऊपर टाइम स्पेंड करेगा तो फिर एग्जिट कर जाना, फिर ट्रेड पे होल्ड करने की जरूरत नहीं है। वैसे मैं मंथली बेसिस मेरे को लगता है, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि ये आपको फेब मंथ में यहां तक का फॉल दिखा सकता है, अराउंड 2747 तक का। ये मेरे को लगता है, मेरे लगने पे ट्रेड नहीं करना है, आपको सिखा रखा है मास्टर गाइड सीरीज में, आप उसको देखना। इन्वेस्ट करने से पहले या ट्रेड लेने से पहले अपने financial Advisor से जरूर पूछना। मेरे को लगता है तो मैंने कल भी आपके साथ शेयर किया था, Bajaj finance, ITC, AU bank, HDFC, और सबने अच्छा खासा दिया, अच्छी बात है। लाइक कर देना गाइस, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट आपके साथ शेयर करता हूं, सिस्टमेटिकली कैसे ट्रेड करते हैं वो आपके साथ शेयर करता हूं। मिलते हैं शाम को, thank you so much, bye bye, take care.